नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट देखने को मिल रहा है। IMF जो अभी तक यूनाइटेड स्टेट्स के द्वारा डोमिनेटेड ऑर्गेनाइजेशन के रूप में देखने को मिलती थी, जो यूनाइटेड स्टेट्स के खिलाफ ज्यादा बात करती नहीं थी, पर इस बार IMF के अंदर एक बदलाव देखने को मिला है। IMF ने इस बार यूनाइटेड स्टेट्स के अगेंस्ट स्टैंड लिया है। हुआ कुछ ऐसा है कि यूनाइटेड स्टेट के प्रेसिडेंट जो बाइडन द्वारा चाइना के ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी जो है उसे बढ़ा दिया था, खास रूप से तीन सामान पे। इलेक्ट्रिक व्हीकल की इंपोर्ट ड्यूटी को 25% से बढ़ा के 100% कर दिया था, सोलर पैनल की इंपोर्ट ड्यूटी को 25% से बढ़ा के 50% कर दिया था, एल्यूमिनियम की इंपोर्ट ड्यूटी को 7.5 से बढ़ाकर 25% कर दिया था। यानी कि अगर एक चाइनीज इलेक्ट्रिक व्हीकल की कंपनी जो दस हजार डॉलर में कोई सा सामान या कोई सी गाड़ी चाइना के अंदर बेच रही है, वो यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर आते आते बीस हजार डॉलर की हो जाएगी, क्योंकि दस हजार डॉलर लगभग हंड्रेड परसेंट का कस्टम ड्यूटी जो है वो यहां पर लगाया गया था। रिसेंटली IMF द्वारा ये कहा गया है कि जो जो बाइडन की सरकार द्वारा चाइना के ऊपर टैरिफ लगाए गए हैं ये रिस्की है ग्लोबल लेवल की इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए। इवन इन्होंने ये भी कहा कि दोनों देशों के बीच में जो आपस में trade war चल रहा है, इस trade war को आपस में सुलझाना जरूरी है, अदरवाइज ग्लोबल इकोनॉमी के ऊपर एक बड़ा असर पड़ सकता है, या कहूं एक नेगेटिव असर पड़ सकता है। इवन भारत के ऊपर भी एक नेगेटिव असर पड़ सकता है। दोस्तों ये सब कुछ कैसे हो सकता है उसे मैं शुभेंद्र चौहान डिटेल में आप लोगों के साथ में चर्चा करूंगा, बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में S R C ten Telegram group के ऊपर जुड़ सकते हो। मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको वहां मिल जाएगी। इसके अलावा यूपीएससी सीएससी की तैयारी करना है, इंडिया के टॉप एजुकेटर से ऑफलाइन क्लास के अंदर पढ़ना है, दोस्तों आप लोगों के पास में बहुत अच्छा मौका है। Unacademy अब केवल ऑनलाइन नहीं रहा है, Unacademy अब ऑफलाइन भी आ चुका है। दिल्ली के करोलबाग, मुखर्जी नगर के अंदर, प्रयागराज के सिविल लाइंस के अंदर ऑलरेडी हमारे सेंटर्स खोले जा चुके हैं। अगर आप चाहते हो तो हमारे सेंटर्स के ऊपर विजिट कर सकते हो। इंडिया के टॉप एजुकेटर सबसे कम दाम में सबसे अच्छे क्वालिटी कोर्स के अंदर आप लोगों को पढ़ा रहे हैं। आप बिल्कुल से यहां पर जुड़ सकते हो। आपको 35 से 30% तक का डिस्काउंट मिलेगा अगर आप मेरा कोड यूज करोगे तो। चलिए दोस्तों समझने का प्रयास करते हैं यहाँ पे हुआ क्या। देखो, जब दूसरा विश्व युद्ध हुआ था ना, तो दूसरे विश्व युद्ध के बाद में यह प्रयास किया गया कि अर्थव्यवस्था को ठीक किया जाए, ग्लोबल लेवल पे शांति जो है बनाई रखी जाए, जिसके लिए एक समिट हुई थी, ब्रेटन वुड्स समिट, जिसके अंदर, जिसे ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस कहा जाता है, उस ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस के अंदर तीन ऑर्गेनाइजेशन को बनाने की बात की गई थी, जिसमें से वर्ल्ड बैंक और IMF बन चुकी थी। हालांकि इंटरनेशनल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को बनाने में बीच में यूनाइटेड स्टेट्स ने रोड़े डाल दिए थे। हालांकि बाद में मराकेश वगैरह के अंदर डिस्कशन होने के बाद यही वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के रूप में उभर के आई। तो आप समझ सकते हो ये तीन बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, ये तीनों का ओरिजिन कहीं ना कहीं ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस के अंदर देखने को मिलता है। अब आपको याद होगा कि दूसरा विश्व युद्ध जब हुआ तो उस दूसरे विश्व युद्ध के होने के बाद में जो सुपर पावर के रूप में उभर के आया था वो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका था और दूसरी तरफ था यूएसएसआर। इन मल्टीलेटरल डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन को यूनाइटेड स्टेट्स ने बहुत अच्छे से यूज किया और जब ये ऑर्गेनाइजेशन बनी और इनका हेडक्वार्टर भी न्यूयॉर्क के अंदर ही देखने को मिला, इसके अंदर डोमिनेशन पूरी तरीके से वेस्टर्न कंट्रियों का था, खास रूप से यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का। अगर मैं imf के ही केस की बात करूं तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के अंदर कोई भी डिसीजन लिया जाता है तो उसके लिए मेजोरिटी चाहिए 85% की, पर यूएस के पास में वोटिंग राइट है 16% के आसपास। मतलब imf के अंदर अप्रोक्सीमेटली जो वीटो पावर है वो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के पास है। इवन imf के अंदर सबसे ज्यादा एचडीआर वगैरह भी यूनाइटेड स्टेट्स के पास है, जबकि यूनाइटेड स्टेट्स हालांकि दुनिया की टॉप मोस्ट इकोनॉमी के रूप में देखने को मिलती है, उसका डॉलर जो है वो ग्लोबल करेंसी रिजर्व के रूप में देखने को मिलता है, पर वहीं केवल यूनाइटेड स्टेट्स ही सब कुछ नहीं है, उसके अलावा भी कई सारी कंट्रियां हैं। जैसे इंडिया जो है वो लार्जेस्ट आबादी रखती है, सेकंड लार्जेस्ट चाइना जो है वो लार्जेस्ट आबादी रखती है, इनके बीच में भी बड़े एक्सचेंज होते हैं, इनके ऊपर भी कई सारी कंट्रियां जो है वो डिपेंडेंट हैं। बट imf के अंदर रोल ज्यादा आपको यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का ही देखने को मिलेगा। तो ये सारी चीजों के चलते imf के अंदर डोमिनेशन किसका था, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का, जिसके कारण से IMF generally United States of America के खिलाफ बोलता भी नहीं था। इस बार यूनाइटेड स्टेट्स के खिलाफ imf जो है वो खुल के कह रहा है कि देखो ये जो टैरिफ लगाए जा रहे हैं गलत है। अब बात आती है टैरिफ क्या होते हैं, तो देखो कोई भी सामान, जैसे यहां पर लेटेस्ट से इंडिया की बात कर लेते हैं, ठीक है, ये यूनाइटेड किंगडम को हटा देना मन से, इंडिया समझ लो। एक सॉक्स का पेयर अगर इंडिया में बनता है, मान लो इंडिया के अंदर तीन डॉलर का बन रहा है और यूएस ने 25% टैरिफ लगाए हुए हैं, ऐसी कंडीशन में तीन डॉलर के ऊपर 25% टैरिफ लगेंगे तो एक डॉलर और बढ़ जाएगा। तो यूएस के अंदर जब ये सॉक्स जाएगा तो ये चार डॉलर का बिकेगा। वही यूएस के अंदर खुद में जो मोजा है वो मान लो तीन डॉलर का बिक रहा है, ऐसी कंडीशन में इंडिया से आया महंग, डॉलर महंगा हो जाएगा, सॉरी सॉक्स महंगा हो जाएगा, जिसके कारण से यूएस के डोमेस्टिक मार्केट में इंडिया का सॉक बिकेगा नहीं। जब इंडिया का सॉक बिकेगा नहीं तो डोमेस्टिक इंडस्ट्री जो है वो बढ़ने लगेगी। इस तरीके के टैरिफ बैरियर्स लगाए जाते हैं। कुछ नॉन टैरिफ बैरियर्स भी होते हैं जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अंदर डिस्कस किए गए हैं। अब यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने रिसेंटली ये सारे टैरिफ लगाए चाइना के ऊपर, जिसके खिलाफ चाइना ने इवन प्रोटेस्ट वगैरह भी किया था। चाइना ने कहा था कि ये केवल और केवल बुली करना है चाइना जैसी कंट्रियों को। पर ये बात को भी झुकलाया नहीं जा सकता कि जो चाइना है वो भी कोई बहुत तोड़फोड़ कंट्री नहीं है, बहुत अच्छी कंट्री नहीं है, बहुत एथिकल कंट्री नहीं है। चाइना भी नॉन टैरिफ बैरियर लगाता है। इवन चाइना जो है वो अपने सामान को सब्सिडी प्रोवाइड करता है और उन सब्सिडी प्रोवाइडेड सामान को दूसरे देशों के अंदर एक्सपोर्ट करता है। यानी कि कुल मिला के बताऊं तो दूसरी कंट्रियों के अंदर मार्केट को डिस्टॉर्ट करता है। एक पॉइंट तो ये आता है। दूसरा पॉइंट ये आता है कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के अंदर अभी चल रहा है इलेक्शन का समय। इलेक्शन के समय के समय पर जो जो बाइडन की सरकार रही उनकी फॉरेन पॉलिसी बड़ी वीक रही, जिसके कारण से उनको इलेक्शन के समय पर कोई स्ट्रॉन्ग स्टैंड उठाना था, जहां पर चाइना के ऊपर टैरिफ बैरियर लगाने से ज्यादा स्ट्रॉन्ग स्टैंड और क्या हो सकता है। वहीं डोनाल्ड ट्रंप इस चीज के लिए ऑलरेडी कैंपेन कर रहे थे कि हम टैरिफ बैरियर लगाएंगे, तो उनके कहने के पहले लगा दिया। वहीं तीसरी तरफ आप एक और चीज समझना कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के अंदर अभी इंप्लॉयमेंट का इशू बहुत बड़ा हुआ है। मतलब यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर एक नया नैरेटिव ऐसा चलता है कि यार दूसरी कंट्री के लोग हमारे यहाँ पे आके काम करते हैं, जिसके कारण से हमारे लोग जो है यहाँ पे काम नहीं कर पाते। हमारे अनएम्प्लॉयमेंट का कारण है दूसरी कंट्रियों के लोग। अनएम्प्लॉयमेंट एक बहुत बड़ा matter United States of America में भी है। अब जब इलेक्ट्रिक व्हीकल की बात करता हूं तो इलेक्ट्रिक व्हीकल की भारी मात्रा में मैन्युफैक्चरिंग होती है मिशिगन के अंदर, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में, जहां पर जो बाइडन कमजोर स्थिति में है और यहां पर पावर में कौन है? Donald Trump. ऐसी कंडीशन में इलेक्शन के पहले वहां पर tariff, non tariff barriers Chinese product के ऊपर लगाकर वो सीधी सीधी तरीके से वोट खींचना चाहते हैं। हालांकि उनका कहना यह है कि जो चाइना है वो डंपिंग करता है, इसलिए हम हमारे डोमेस्टिक मार्केट को बचाने के लिए ऐसा कर रहे हैं। वहीं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की ही बात करूं तो अगर चाइना ये सारे बैरियर लगाता है, बात सही है, लगाता है, चाइना सब्सिडी वगैरह देता है, दूसरे कंट्रियों के मार्केट को डिस्टॉर्ट भी करता है, वो इंडिया में भी करता है, जिसके कारण से हमको भी एंटी डंपिंग ड्यूटी वगैरह लगानी पड़ती है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार सब्सिडी देना गलत नहीं है, पर ऐसी सब्सिडी देना जो किसी और देश के मार्केट को खराब करे वो गलत है। पर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका भी कोई बहुत अच्छा नहीं है, मतलब यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका खुद भी इस तरीके के टैरिफ और नॉन टैरिफ बैरियर लगाता रहता है। जैसे चाइना जो है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जाके इसी चीज के ऊपर कंप्लेन कर रहा था कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने अपनी कंट्रियों के अंदर इलेक्ट्रिक व्हीकल को सब्सिडी दी हुई है, टैक्स बेनिफिट दिए हुए हैं, जिसके कारण से यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की इलेक्ट्रिकल व्हीकल के प्रोडक्ट दूसरी कंट्रियों के अंदर बहुत अच्छे बिक रहे हैं। मतलब एक तरफ चाइना इस तरीके से सब्सिडी दे रहा है, वहीं दूसरी तरफ एक्सपोर्ट के लिए सब्सिडी यूनाइटेड स्टेट्स खुद भी दे रहा है। पर जब चाइना सब्सिडी देके यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के अंदर सामान भेज रहा है तो वहां पर टैरिफ लगा दिया जा रहा है।
यहां पर यूनाइटेड स्टेट्स की यही कमी आपको इस चीज के अंदर भी दिखाई देगी। जैसे वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आते हैं ना, तो वहां पर क्या डिस्प्यूट रिजोल्यूशन कमेटी है, ये अगर डिसीजन दे देती है तो इसके ऊपर अपीलेट बॉडी आती है। अपीलेट बॉडी के अंदर जो जजेस होते हैं ना, वो नियुक्त होते हैं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की सारी कंट्रियों के कंसेंसस के जरिए। But United States of America ने यहां पर इस अपीलेट बॉडी के अंदर जजेस को नियुक्त होने ही नहीं दिया है, क्योंकि खुद यूनाइटेड स्टेट्स के कई सारे केसेस हैं इस तरीके के टैरिफ और नॉन टैरिफ बैरियर के, जिसके कारण से यहाँ पर क्लियरली हम लोगों को देखने को मिलता है कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के टैरिफ नॉन टैरिफ बैरियर जो है वो लगाए जा रहे हैं, सब्सिडी दी जा रही है दूसरी कंट्रियों के अंदर एक्सपोर्ट करने के लिए जो दूसरे कंट्री के मार्केट को डिस्टॉर्ट कर रही है। वहीं दूसरी तरफ चाइना भी ये सारी चीजें कर रहा है। ये जो trade war इन दोनों के बीच में चल रहा है ना, इसकी वजह से दोनों को आपस में तो नुकसान हो ही रहा है, बल्कि ग्लोबल लेवल की दूसरी अर्थव्यवस्था को ज्यादा नुकसान हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल इंडिया, अगर हम लोग बात करें इसी केस की, जैसे चाइना ने क्या किया, अपने प्रोडक्ट को सब्सिडी दी और सब्सिडी देने के बाद में उनका सामान सस्ता हो गया। वो सस्ता सामान उन्होंने यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में एक्सपोर्ट किया। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने यहाँ पर टैरिफ लगा दिए, टैक्स वगैरह बढ़ा दिया, तो फिर ये जो डंपिंग होने लगेगी, ये डंपिंग इंडिया में होने लगेगी, जिसके कारण से भारतीय मूल की जो कंपनियां हैं उनको साफ-साफ नुकसान जो है वो यहां पर देखने को मिलेगा। जैसे थोड़े समय पहले आपने देखा होगा आयरन एंड स्टील का केस, चाइना ने सब्सिडी देके सस्ता आयरन बनाया और वही सस्ता आयरन भारत के अंदर डंप किया, जिसके कारण से सेल जैसी कंपनियों को काफी सारा नुकसान हो रहा था और कई सारे भारतीय एक्सपोर्टर, भारतीय स्टील के प्रोड्यूसर्स जा रहे थे सरकार के पास में कि प्लीज सरकार यहाँ पर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई जाए। इवन कई सारे चाइनीज प्रोडक्ट के ऊपर हम लोगों को एंटी डंपिंग ड्यूटी लगानी पड़ी है इन्हीं कारणों की वजह से। आई होप आप लोगों को ये सारी बातें समझ में आई होंगी। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे साथ से टेन कमेंट करना। यूपीएससी सीएससी की तैयारी करना है, इंडिया के टॉप एजुकेटर से अगर आप लोगों को ऑफलाइन क्लास के अंदर पढ़ना है तो आप लोगों के पास में बहुत अच्छा मौका है। Unacademy अब केवल ऑनलाइन नहीं रहा है, Unacademy अब ऑफलाइन भी आ चुका है। दिल्ली के करोलबाग मुखर्जी नगर के अंदर, प्रयागराज के सिविल लाइंस के अंदर ऑलरेडी हमारे सेंटर्स खोले जा चुके हैं। अगर आप चाहते हो तो हमारे सेंटर्स के ऊपर विजिट कर सकते हो। अगर आपको हमारा सेंटर देखना है तो इस वीडियो को एंड तक देखना।